हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. अगर आप घर में रंग बिरंगे चॉकलेट्स बनाना चाहते हैं बच्चों के लिए या फिर होम बेकर हैं और कलरफुल chocolate बनाकर आप सेल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैंने इसमें घर में ही कलर बनाना बताया है आप chocolate के लिए परफेक्ट chocolate colour कैसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ cocoa butter लिया है और आप चाहें तो इस ब्रांड का भी ले सकते हैं, नहीं तो आप मोडे का भी ले सकते हैं cocoa butter. Cocoa butter इस रेसिपी के लिए आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप बहुत तरह तरह के chocolate बनाना चाहते हैं और परफेक्ट बनाना चाहते हैं तो आपको cocoa butter आप रखना पड़ेगा। बहुत ही थोड़ा सा cocoa butter यूज होता है और आप देखेंगे कि इससे मैंने चार तरह का कलर परफेक्ट बना लिया है और आप इसको बनाकर रख सकते हैं और जब चाहे आप या तो chocolate में डाल सकते हैं, Garnishing में अगर मल्टी कलर करना है या कोई भी कलर करना है तो आप उसमें यूज कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो bonbon बना सकते हैं। आप अपने बिजनेस को अगर आगे बढ़ाना चाहते हैं, होम बेकर्स हैं, तो आप chocolate का भी एक ऑप्शन रख सकते हैं। मैंने बहुत थोड़ा सा cocoa butter लिया है और डबल बॉयलर की सहायता से इसे मेल्ट कर रही हूँ। मैं यहाँ मैजिक कंपनी का वाइट और येलो कलर यूज़ कर रही हूँ। ये स्पेशल chocolate के लिए ही आता है, लेकिन आप इसे ऐसे ही यूज़ नहीं कर सकते, आपको परफेक्ट कलर बनाना पड़ेगा इसका। cocoa butter मेल्ट हो चुका है और छोटे मोटे टुकड़े इसमें बचे हैं, लेकिन इसे मैं चलाते हुए इसी तरीके से मेल्ट करूंगी ताकि ये टेम्पर्ड हो जाए। इस तरीके से चलाते हुए मेल्ट करने से cocoa butter में जो हम कलर डालेंगे उसकी शाइन बहुत ही अच्छी आएगी, इसलिए ये स्टेप ज़रूरी है, आप ज़रूर करें इस स्टेप को कि cocoa butter को खूब अच्छी तरीके से आपको चलाना है। अगर आप chocolate में शाइन अच्छी चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें और पूरा देखें ताकि आपको पता चलेगा कि chocolate colour कैसे बनाएंगे, कैसे स्टोर करेंगे और फिर कैसे इसे यूज करेंगे। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। आप एक ये थर्मामीटर ले लेंगे तो आपको परफेक्ट chocolate बनाने में आसानी होगी। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 30 डिग्री सेल्सियस है इस cocoa butter का और ये परफेक्ट टेम्परेचर है इसमें कलर मिक्स करने का। तो सबसे पहले मैं वाइट और येलो मिक्स करूँगी, उसके बाद मैं रेड और ब्लू भी तैयार करके रखूँगी ताकि जब मुझे ज़रूरत हो उस हिसाब से मैं कलर को यूज कर सकूं, उस समय मुझे कलर बनाने की ज़रूरत ना पड़े।
दोस्तों, इसे आपको पाँच से सात मिनट इसी तरीके से बीच-बीच में रुक कर भी, लेकिन आपको मिक्स करना है, क्योंकि ये है पाउडर कलर और इस पाउडर कलर में दाने-दाने टाइप के आप देख सकते हैं अभी है। तो इसको हमें अच्छी तरीके से इतना मिक्स करना है कि ये बिल्कुल इसमें cocoa butter में घुल जाए। कलर आप देख सकते हैं थोड़ा गाढ़ा है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा cocoa butter और मिक्स किया है। अगर आप bonbon chocolate बनाते हैं तो आपको इसमें cocoa butter की मात्रा ज़्यादा रखनी होगी ताकि वो एयर ब्रश से निकल कर और मोल्ड के ऊपर लग सके। अगर आप इसी तरीके से ब्रश या किसी और टूल से या उंगलियों से लगाना चाहते हैं तो ये एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। लेकिन आप देख सकते हैं कि ये मिक्स करते करते ही ये थोड़ा जमने लगा, ये गाढ़ा हो चुका है। तो मैं इसे थोड़ा सा गर्म होने के लिए छोड़ दूंगी, तब तक मैं वाइट कलर को मिक्स कर रही हूँ। इससे भी पाँच से सात मिनट तक हमें मिक्स करना है इसी तरीके से, जब तक इसके कण जो हैं, जो पाउडर है वो पूरी तरीके से cocoa butter में मिक्स ना हो जाए। एकदम स्मूथ पेस्ट इसका मतलब एकदम स्मूथ कलर बनाना है, इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं होने चाहिए। मैं डबल बॉयलर के मेथड से इसे गर्म कर रही हूँ, लेकिन मैंने नीचे पानी गर्म करके रखा है और ऊपर सूखा कटोरा रखा है और उसी में इस कलर वाले बाउल को रखा था। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये मेल्ट हो चुका है और परफेक्ट कलर हमारा तैयार हो चुका है। चम्मच में आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी दाना नहीं है और आप बाउल में भी देख सकते हैं बिल्कुल भी पाउडर नहीं दिख रहा है। बिल्कुल अच्छी तरीके से ये मेल्ट हो चुका है और मिक्स भी अच्छी तरीके से हो चुका है। वाइट और येलो तो मैंने उसी तरीके से तैयार किया, आपने देखा, और रेड भी इसी तरीके से मैं तैयार कर लूँगी। इसे भी फिर से पाँच मिनट से सात मिनट तक मुझे मिक्स करना है और मिक्स करते हुए इसे एकदम अच्छी तरीके से स्मूथ बना लेना है। पाँच से सात मिनट में रेड कलर भी हमारा तैयार हो गया। और उसके बाद मैंने यहाँ पे मैजिक कंपनी का जो चौको ब्लू कलर है वो मैंने लिया है। ये chocolate के लिए ही आता है, याद रखें वाटर कलर बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा, या कोई भी कलर हो जिसमें वाटर की मात्रा हो उसमें वो कलर नहीं यूज़ करना है। chocolate के लिए जो मैजिक का आता है वही मैं यूज़ करती हूँ। एक बार मैंने इसे यूज़ कर लिया है और इसे मैं इस तरीके से क्लीन रैप से रैप करके और इसे रख दूंगी। जब मुझे दोबारा ज़रूरत पड़ेगी मैं इसे खोलूंगी और अभी आपको मैं बताऊंगी कि मैं दोबारा कैसे इसे यूज़ करती हूँ। चारों को मैंने क्लीन रैप कर दिया है और उसके बाद मैं इसे बाहर ही फ्रिज में ना रख के बाहर ही रख दूंगी, क्योंकि अभी ठंड का मौसम है।
मैं इसे दोबारा यूज़ करने जा रही हूँ तो मैं इसे डबल बॉयलर के मेथड से, जैसे अभी पहले आपको मैंने दिखाया कि एक बाउल में मैंने गर्म पानी लिया, ऊपर में मैंने एक सूखा कटोरा रखा और उसके ऊपर मैं इसको रखूँगी ताकि इसमें पानी का कोई कांटेक्ट भी ना हो और ये मेल्ट भी हो जाए अच्छी तरीके से। तो इसी तरीके से मैं इसे मेल्ट करती हूँ और जिस कलर का मुझे पहले ज़रूरत होता है मैं उसे पहले यूज़ करती हूँ। और इस बाउल में मैंने आधा ही पानी रखा है और नीचे वाला बाउल छोटा होना चाहिए, ऊपर का बाउल थोड़ा बड़ा होना चाहिए ताकि पानी का कोई भी अंश ना आए। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर बना है। उसी कलर से मैंने ये bonbon बनाए हैं। आप इसे bonbon में भी या नॉर्मल chocolate में भी यूज़ कर सकते हैं। इस bonbon chocolate का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से देख सकते हैं।